जोबसूरत टनल है इस टनल के साथ में एक स्काप टनल भी है वह पर से इलेक्ट्रिक लाइन है और सुपीड इस राफली सेवंटी एट तरन्स टनल यह आगे हम तीसरी टनल में क्विकली मैं आपको पूरी जर्नी करा हूंगा टनल की इस रेल्वेट ट्राक की क्या है इस एक् करते हैं इस प्रेंड का जिसका बेसाबरी से इंतजार रहता है लोगों को आए देखते हैं हमारे साथ लोको मोटिव पाइलिट और यह आगे जो है यह संगल दान की टनल है जम्मू वाले साइड से याने हम कश्मीर वाले साइड की तरफ जाएंगे आगे बानिहाल और उस पूरत टनल है इस तरह की टनल पहाड को काट के बनाई जाती है और यह देखिए और इस टनल के साथ में एक एसकाप टनल भी है और हर तीन सो पचाथर मीटर के बाद उसका एक गेट है आप देखे किस तरीके से यहां पे ट्रैनिज का सिस्टम रहता है इस तरीके से यहां प्ठी रचाइए गई है ये देखेघें ये सिग्नल्स होती हैं ये कबिलेट कमिनकेशन करते हैं देखें आगे की क्लियरंस सब चीजश हैं ये ये देखें वह पर से इलेक्ट्रिक लाइन है ये कोई आम बात नहीं है आप देखें किस तरीके से यहां पर बनाई गई है यहां द्रेम चलती है यह कि पर चलती है यह अभ्यूशन नहीं होगा इस दर्ट मैं 70 की स्पीड में हम एस टैनल को क्रोस कारें है और तैनल का अभी दूसरा एंड आएगा वह यहां पर काफी सारे बिडिस हैं खास्तार से संगल्धान से लेकर बानिहाल तक बहुत सारे ब्रिच्छ अभार बहुत सारे टैनल्स करिरा हुँ निकल रहे हैं अब हैं सकते हैं उनकल रहे हैं दूसरी का अब आप है यह को पुछ्ट परिरव के वाद पन्य तो हम निकले हैं डी फुर्टी से बाल और इसके पात एक जाता है। हम इसमय पर आगे हम तीसरी टॉनल में तक लॉटयी स्कितस चैट्री कितने हैं यह साथ सो मीटर के करीब इसकि लंबाी है इसकितथे स्वाल एक राशने तॉन आर ओपर से कित लिए इस इस फर्स उलेक्रिक राण रॉट्री धोर्ड अंध्री इस इस्ट्राइट अपनाओ बैल्यू आँद्यू तनल नमबर 4 and that is T48, 2.2 किलो मेटर लॉण, वाव, it has been illuminated and you can see the electric line passes through the tunnel, it is state-of-the-art technology, it is state-of-the-art tunnel, ये देखिये, ये दो साइट से जो आप देख रहे हैं, ये बड़े-बड़े वेंटिलेटर से हैं, ये देखिये, ये वेंटिलेटर साप देखिये, ये वेंटिलेटर साप द आप देखिये हैं पड़े-बड़े, ये यहां जोपस्तियोष। that is the longest tunnel, right now we are in tunnel number 49, tunnel number 49 is 10 km long, tunnel number 50 is 12.8 km long and that is only longest tunnel in India, railway tunnel so we are heading towards the next tunnel and you can see how beautifully it has been called, how beautifully it has been constructed what you are seeing is the exit gates, there is a escape tunnel, if there is any problem in the train, passengers will go to the exit gates and you can go to the other escape tunnel so you can see that we are heading towards T49, 10 km long and after that you can see here is a beautiful bridge and the bridge is a beautiful view of the bridge T50, we will come back a little bit later, first we will come to a railway station and the railway station's name is Sumber we are heading to Sumber, this is 12.8 km long and this tunnel is called T50, see it is written, it is T50 main northern railway tunnel It is 12.775, mean is roughly 12.8 km long, 12.8 km long, 12.8 km long, 12.8 km long, 10 km long, . तो ये जरनी कुछ मिनट्स तक जारी रहेगी और सुपीड देखे कैसे एकसल रेक की जाती है 40 के बाद 50, 55, 60, 70, 75 से 80 के बीच में सुपीड रहती है तो हमने T50 का सफर किया और आप देख सकते हैं ये इसका एक्जिट है हम संगलदान से आये सिरीनगर की तरब जा रहे हैं और आप देख सकते हैं अब हम खारी पहुंच जाएंगे वहाँ पे भी एक रेलवे स्टेशन है और पहले ब्रीज आएगा और उसके बाद जो है रेलवे स्टेशन आएगा इंडिन रेलवेस की सबसे लंबी टनल है ये आप देख सकते हैं अभी हम इस टनल से बाहर आ रहे हैं यहाँ पे 11 टनल हैं चोटी बड़ी बानिहाल टनल तनल तनल उसके बाद बानिहाल की टनल जो है यहाँ बारान टनल क्रोस करके इनसान बारा मुल्ला से संगलदान पहुंचता है यह देखे खुबसूरत नाजार है अब खारी से निकल के हम आ जाएंगे एक और टनल में एक और टनल से हम बाहर निकल रहे हैं एक और टनल जा रही है और यह आप देख सकते हैं खुबसूरत नाजारा एक और टनल में हम गुजगे टनल नंबर 53 बाउन से निकलके 53 में दाखिल हो गए उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक के बाद एक टनल यहाँ पे खोदी गई है और किस तरीके से काल की गई है टनल ताकि रेल कनेक्टिवटी कश्मीर को चमू के साथ मिले अब हम यहाँ इस टनल से भी बाहर निकलेंगे एक और टनल में दाखिल हो जाएंगे पहले लेफ्ट कोस थे अब राइट करवा रहे हैं याने काफी जगहों पर मोड़ा जाता है टनल को ऐसा नहीं कि एक जगह से सुराक किया दूसरे जगह से सिट्रेट निकाला जाए क्योंकि सर्वे की जाती है और उसके बाद ही यह टनल कामीर की जाती है कोई आसान काम नह है और अब आप देखेंगे आब आजाएगा टनल नमबर 55 यानि के तक्रीपन सो मीटर के फासले के बाद टनल नमबर 55 एक के बाद एक टनल जा रहे हैं ग्यारं टनल्स का सफर हमने तैकना वाँ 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 वाट अ ब्यूटिफुल वाट ब्यूटिफुल एरिया द 55 में यह आप देख सकते हैं उसका मतलब है कि रेल्वे स्टेशन पे लाइन आप देख सकते हैं कि इस वक्त हम हैं रेल्वे स्टेशन बनी हाल पे और खाफी खूब दिखता है यह सुनो फाल में और इरिद गिरिद हर तरफ से बड़ा और यह लगा साइन बोर्ड बनी हाल का